हलो आप लोगों का फिर से स्वागत है आपके अपने ब्रैंड माकट में वेल हम बात कर रहे थे ट्रेडिंग की तो ट्रेडिंग में हमने देखा के हम कैसे B2B, Business to Business डील करते हैं पहले हम ही करते हैं और Business to Customer भी हम ही डील करते हैं फिर उसके बाद एक टाइम ऐसा आता है जब हम business to business भी deal करते हैं तो जब आप business करते हैं तो इसमें आपका B2B, B2C ये सारी चीज़ें लगी रहती हैं हाला कि इसके अलावा C2C भी होता है consumer to consumer जिसमें लोग old चीज़ें अपनी बेचते हैं या फिर कुछ कबाड़ी वाला टाइप काम होते हैं ये सब consumer to consumer होता है या फिर किसी पुरानी चीज़ों को old used चीज़ों को बेचना तो हम बात करते हैं B2B, B2C हम बात कर रहे हैं trading की तो trading के लिए मैं आपको कुछ best tips देना चाहूंगा कि आप अपने area की जो भी manufacturing की biggest market है उसे cover करें वहां से आप जानगारी लें और products purchase करें और फिर उसे अपने different different market place पे selling करें जैसे के आप Flipkart, Amazon या फिर और भी बहुत सारी websites हैं उन पे sell कर सकते हैं तो यह थी trading इसके अलावा मैं आपको बहुत कुछ बताने वाला हूं मैं वाट से चुड़े रहे हैं तैंक यू